हेलो एवरीवन, मैं हूं संदीप और आप देख रहे हैं defactoclasses। आज की क्लास में हम पढ़ेंगे एक्सरसाइज 5.4। 5.4 का बेसिक introduction मैं बताऊंगा कि एक्सरसाइज 5.4 में आप किस टाइप के क्वेश्चन पढ़ेंगे। तो आज का हमारा टॉपिक है solution of system of linear equations using inverse of the matrix. जैसा कि आपने स्टार्टिंग की क्लास में देखा था, जब मैंने थर्ड चैप्टर स्टार्ट करवाया था, मैंने मैट्रिक्स के बारे में बताया था कि मैट्रिक्स को लीनियर इक्वेशंस को सोल्व करने के लिए यूज़ किया जाता है। तो आज हम वही यूज़ करेंगे कि लीनियर इक्वेशंस को हम मैट्रिक्स मेथड से कैसे सोल्व कर सकते हैं। अब उस तक पहुंचने के लिए हमें मैट्रिक्स की पूरी नॉलेज होना ज़रूरी था, इस वजह से हमने थर्ड चैप्टर में मैट्रिक्स की डिटेल पढ़ी, फिर डिटर्मिनेंट पढ़ा फोर्थ चैप्टर में, और अब हम लास्ट में सारी चीज़ें पढ़ने के बाद लीनियर इक्वेशंस को सोल्व करेंगे inverse of a matrix के हेल्प से। तो लीनियर इक्वेशन को सोल्व करने के लिए हम सबसे पहले उनको एज्यूम कर लेते हैं। Let us suppose system of linear equations, हम लीनियर इक्वेशंस को सपोज कर लेते हैं। लेट अस सपोज फर्स्ट है a one x plus b one y plus c one z equal to है डी वन। सेकंड है a two x plus b two y plus c two z equal to है डी टू। थर्ड एक और सपोज कर लेते हैं a three x plus b three y plus c three z equal to d three. Let suppose ये थ्री कोई भी लीनियर इक्वेशंस हैं, इनका हमें सॉल्यूशन फाइंड आउट करना है। अब किसी भी इक्वेशन का सॉल्यूशन क्या होता है, चाहे वो लीनियर हो, क्वाड्रेटिक हो, क्यूबिक हो, बाय क्वाड्रेटिक हो, यानी कि उसके अंदर जो भी वेरिएबल है, जैसे यहाँ वेरिएबल क्या है, एक्स, वाई और जेड, अगर इनकी वैल्यू, इनकी वैल्यू हम फाइंड आउट कर पाए तो वही हमारा क्या होगा, सॉल्यूशन। यानी कि एक्स वाई जेड की वैल्यू अगर हम इन तीनों इक्वेशनों में पुट करें और left side is equal to right side क्या आ जाती है, दिस मीन्स वही इसका क्या होगा, सॉल्यूशन। यानी कि एक्स वाई और जेड की वैल्यू फाइंड आउट करने के लिए हम कैसे inverse of matrix का यूज करेंगे, उसके लिए देखिए, let A be a matrix of coefficient, matrix of coefficients, यानी कि जो वेरिएबल के कोफिशिएंट्स है उनको हम मैट्रिक्स फॉर्म में लिख लेते हैं। जैसे ए मैट्रिक्स हमने सपोज किया, ये जितने भी कोफिशिएंट हैं a one, a two, a three, b one, b two, b three, c one, c two, c three, इस तरीके से ए हमने मैट्रिक्स सपोज की जो सिर्फ और सिर्फ कोफिशिएंट से बनी है। And X be a matrix of variables, और एक्स हमने क्या ली है, वेरिएबल्स की मैट्रिक्स।
यहाँ आप कॉलम मैट्रिक्स भी लिख सकते हो, X be a column matrix of variables, क्योंकि एक्स को हम किस में लिखेंगे, कॉलम में। इसका आपको रीजन बताऊंगा। एक्स वाई जेड, ये ध्यान रखना, ये जो कैपिटल एक्स है ये मैट्रिक्स को डिनोट कर रहे हैं और जो स्मॉल एक्स है ये क्या है, Element_of_Matrix है। अब देखिए A coefficient matrix, X variable matrix, एक अदर मैट्रिक्स और ले लेते हैं बी, जो क्या होगी, कांस्टेंट मैट्रिक्स होगी, यानी कि ये जो डी वन, डी टू और डी थ्री वैल्यू लिखी है ये क्या है, कांस्टेंट मैट्रिक्स, या फिर मैट्रिक्स ऑफ कांस्टेंट लिख सकते हो आप इसको। यानी कि जो भी कॉन्स्टेंट्स गिवन थे D one, D two, D three, इनको हमने किस फॉर्म में लिख लिया, बी मैट्रिक्स के फॉर्म में। अब कहने का मीनिंग क्या है, अगर ए मैट्रिक्स की मैं एक्स के साथ मल्टीप्लाई करूं, ए मैट्रिक्स की मल्टीप्लाई एक्स के साथ करें तो वो किसके इक्वल है, बी के। अब यहाँ से समझते हैं, देखिए जब ए की मल्टीप्लाई आप एक्स के साथ करोगे तो फर्स्ट रो की मल्टीप्लाई ए की कॉलम है तो फर्स्ट कॉलम के साथ होगी, यानी कि A one X plus B one Y plus C one Z किसके इक्वल होगा, डी वन के इक्वल होगा। वही तो हमारी क्या है, फर्स्ट इक्वेशन। इसी तरह जब सेकंड रो की कॉलम के साथ मल्टीप्लाई करोगे तो सेकंड इक्वेशन, थर्ड की करोगे तो थर्ड इक्वेशन। जैसे एरिया ऑफ ट्रायंगल में हमने पढ़ा था कि एरिया ऑफ ट्रायंगल का जो फॉर्मूला था उसको हमने किस फॉर्म में लिखा था, डिटरमिनेंट फॉर्म में। अब सेम वही चीज़ें हैं, ये जो तीनों इक्वेशन है लीनियर इक्वेशन, इनको हमने किस फॉर्म में लिख लिया, मैट्रिक्स फॉर्म में। यानी कि यहाँ से मैं लिख सकता हूँ ए एक्स इक्वल टू क्या होगा, बी होगा। अब एक बार इसको रफ कर लेते हैं कि जो ए एक्स की वैल्यू है ए मैट्रिक्स की एक्स मैट्रिक्स के साथ मल्टीप्लाई करोगे तो वो किसके इक्वल आएगी, बी मैट्रिक्स के। आप ऐसा कर सकते हैं। अब यहाँ से देखिए हमें वैल्यू किसकी निकालनी है, एक्स मैट्रिक्स की, यानी कि एक्स मैट्रिक्स में जो भी ये एलिमेंट है एक्स वाई जेड, क्योंकि एक्स वाई जेड की वैल्यू ही इनका क्या होगा, सॉल्यूशन होगा। अब एक्स वाई जेड की वैल्यू निकालने के लिए हमें एक्स मैट्रिक्स की वैल्यू निकालनी पड़ेगी। किसकी वैल्यू निकालनी पड़ेगी, एक्स मैट्रिक्स की। अब यहाँ से देखिए ए का ऑर्डर क्या था, थ्री बाय थ्री, एक्स का ऑर्डर क्या था, वन कॉलम और थ्री रो, यानी कि थ्री बाय वन। अब थ्री बाय थ्री मैट्रिक्स की थ्री बाय वन के साथ मल्टीप्लाई करोगे, थ्री थ्री इक्वल मल्टीप्लाई हो जाएगी, तो किस ऑर्डर की मैट्रिक्स आएगी, थ्री बाय वन की। और बी भी क्या है, थ्री बाय वन की है, इनकी दोनों को इक्वल लिखा जा सकता है, इक्वालिटी ऑफ मैट्रिक्स। अब यहाँ से देखिए मैं यहाँ लिख देता हूँ प्री मल्टीप्लाइंग। प्री मल्टीप्लाइंग का मीनिंग है कि पहले मल्टीप्लाई करो, बाद में नहीं, पहले। बाय A inverse. अब यहाँ बोथ साइड मल्टीप्लाई करेंगे, बोथ साइड आप मल्टीप्लाई करोगे ए इनवर्स की और प्री मल्टीप्लाई यानी कि पहले, तो हम यहाँ ए इनवर्स की मल्टीप्लाई करते हैं ए इंटू एक्स के साथ, इक्वल टू ए इनवर्स ये क्या होगा बी। अगर ये ब्रैकेट हटा दें, हम पहले ए इनवर्स और ए की मल्टीप्लाई करें, ए इनवर्स की और ए की मल्टीप्लाई किसके इक्वल होती है, आइडेंटिटी के। Identity matrix into X matrix equal to क्या आ गया, A inverse into B matrix. अब आइडेंटिटी की मल्टीप्लाई किसी भी मैट्रिक्स के साथ करोगे तो वो क्या आएगा, सेम, यानी कि एक्स की वैल्यू क्या आई, ए इनवर्स इंटू में बी। यानी कि जो वेरिएबल मैट्रिक्स थी उसकी वैल्यू हम कैसे निकाल सकते हैं, ए इनवर्स की मल्टीप्लाई अगर बी के साथ कर दे तो हमें किसकी वैल्यू मिलेगी, एक्स मैट्रिक्स की वैल्यू। अगर एस में एक्स मैट्रिक्स की वैल्यू हमें मिल गई तो दिस मीन्स हमें एक्स वाई जेड की वैल्यू मिल गई। अब यहाँ से मैं आपको सोल्व करके दिखाऊंगा कि एक्चुअल में ये कैसे सोल्व होगा। ये सिर्फ इसका बेसिक introduction था कि आप इस टाइप से क्वेश्चनों में इन मैट्रिक्स का यूज़ करके एक्स वाई जेड की वैल्यू निकालोगे। अब एक और मेन पॉइंट है इसमें, ये चीज़ आप पढ़ चुके हैं कि ये मैट्रिक्स आपने कैसे फॉर्म करनी है और ये सेम जाके दोबारा से फिर वही इक्वेशन में ही कन्वर्ट होती है। इक्वेशंस के बारे में पढ़ा होगा आपने, टेंथ क्लास में आया था। तो दो टाइप की इक्वेशन थी, मैं इसको रफ कर देता हूँ। दो टाइप की इक्वेशन थी, एक कंसिस्टेंट और दूसरी थी इनकंसिस्टेंट। यानी कि जो भी हमें इक्वेशंस गिवन होती थी, अब उनके तीन केस होते थे। फर्स्ट केस था कि एक यूनिक सॉल्यूशन हो, सेकंड केस क्या था, या फिर कोई भी सॉल्यूशन ना हो, थर्ड केस क्या था, या फिर मैनी सॉल्यूशन हो, यानी कि बहुत सारे सॉल्यूशन हो। ये तीन टाइप के केस आप टेंथ क्लास में पढ़ के आए हैं। अब दो टाइप की इक्वेशन होती है, फर्स्ट है कंसिस्टेंट इक्वेशन, सेकंड है इनकंसिस्टेंट इक्वेशन। अब कंसिस्टेंट इक्वेशन क्या कहती है, ऐसी इक्वेशन जिनका एटलीस्ट वन सॉल्यूशन तो पक्का हो, यानी कि एक सॉल्यूशन भी हो सकता है, दो भी हो सकते हैं, तीन भी हो सकते हैं, बहुत सारे भी हो सकते हैं। दिस मीन्स जिन इक्वेशनों का यूनिक सॉल्यूशन होगा उसको भी क्या बोलेंगे आप, कंसिस्टेंट। जिनके मैनी सॉल्यूशन होंगे उनको भी क्या बोलोगे, कंसिस्टेंट इक्वेशन। यानी कि कंसिस्टेंट इक्वेशन कौन सी होती है, which have at least one solution, जिनका कम से कम एक सॉल्यूशन हो उसको हम क्या बोलते हैं, कंसिस्टेंट। और इनकंसिस्टेंट इक्वेशंस कौन सी होती हैं, जिनका कोई भी सॉल्यूशन ना हो। ये आप टेंथ के, टेंथ क्लास में ऑलरेडी पढ़ चुके हैं। ये इसका मेन पॉइंट था कि कंसिस्टेंट और इनकंसिस्टेंट क्या होती हैं, ये तीनों केस भी आप पढ़ चुके हैं।
उसके बाद देखिए प्यारे बच्चों, criterion of consistency of system of equation, यानी कि अभी हमने से क्या पढ़ा था कि जो सिस्टम ऑफ इक्वेशन है उसको A X equal to B की फॉर्म में हमने लिखा और वहाँ से हमने एक्स मैट्रिक्स की वैल्यू निकाली जो वेरिएबल मैट्रिक्स थी, जो किसके इक्वल आई, ए इनवर्स इंटू बी के। ए यहाँ कोफिशिएंट मैट्रिक्स थी, एक्स वेरिएबल मैट्रिक्स, और बी क्या थी, मैट्रिक्स ऑफ कॉन्स्टेंट, यानी कि जो कॉन्स्टेंट से बनी है वो बी मैट्रिक्स थी। अब यहाँ देखिए एक्स की वैल्यू हम कब फाइंड आउट कर पाएंगे, अगर कोई ऐसी कंडीशन आ सकती है, आ जाती है कि हम ए मैट्रिक्स का इनवर्स ही ना फाइंड आउट कर पाएँ। अगर हमें ए मैट्रिक्स का इनवर्स ही नहीं मिला तो एक्स की वैल्यू कैसे मिलेगी, यानी कि एक्स की वैल्यू निकालने के लिए इन दोनों वैल्यूज़ का डिफाइंड होना मोस्ट इंपॉर्टेंट है, यानी कि ए इनवर्स की वैल्यू भी डिफाइंड हो और बी की वैल्यू भी डिफाइंड हो, तभी तो हम एक्स की वैल्यू निकाल सकते हैं। अब उसके लिए देखिए जो सिस्टम ऑफ इक्वेशन है, अब इसमें दो केस हो सकते हैं, यानी कि जो कांस्टेंट मैट्रिक्स, जो कोफिशिएंट से मैट्रिक्स बनेगी, एक्स वाई जेड के कोफिशिएंट थे, मैट्रिक्स ए थी, हो सकता है कि उसका determinant not equal to zero हो या फिर हो सकता है उसका डिटरमिनेंट जीरो के इक्वल हो। अगर किसी भी मैट्रिक्स का determinant not equal to zero है तो वो कौन सी मैट्रिक्स होती है, नॉन सिंगुलर। और नॉन सिंगुलर मैट्रिक्स का डिटर-, जो, जो इनवर्स है वो हम इजीली निकाल सकते हैं। इस केस में जो ए मैट्रिक्स है वो क्या होगी, नॉन सिंगुलर, और उसका हम इनवर्स निकाल सकते हैं, यानी कि ए इनवर्स एग्जिस्ट करेगा यहाँ, और बी तो क्या है, एक मैट्रिक्स है, वो तो एग्जिस्ट करती है, तो मल्टीप्लाई कर सकते हैं हम। अगर A determinant not equal to zero है, this means then system is consistent. जो सिस्टम ऑफ इक्वेशन होगा वो क्या होगा, कंसिस्टेंट, उनका कुछ ना कुछ सॉल्यूशन होगा। तो इस केस में दिस सॉल्यूशन इज यूनिक, यानी कि इस केस में सॉल्यूशन क्या होगा, यूनिक। कब, when A determinant not equal to zero. अब सॉल्यूशन यूनिक है, दिस मीन सॉल्यूशन हम फाइंड आउट कर सकते हैं। यहाँ से आप क्या फाइंड आउट करेंगे, एक्स की वैल्यू। पहले आप ए इनवर्स फाइंड आउट करेंगे, बी के साथ मल्टीप्लाई करेंगे, दोनों मैट्रिक्सों को इक्वालिटी में रखेंगे तो वहां से किसकी वैल्यू मिलेगी, एक्स मैट्रिक्स की। और एक्स मैट्रिक्स में क्या है, एक्स वाई जेड वेरिएबल। ये था हमारा फर्स्ट केस। अब सेकंड केस क्या आता है, अगर मैट्रिक्स का डिटरमिनेंट जीरो हो जाता है, यानी कि जो कोफिशिएंट मैट्रिक्स थी उसका डिटरमिनेंट अगर जीरो हो गया, तो उसके बाद हम क्या फाइंड आउट करेंगे, then find adjoint of A into में B, adjoint of A into में बी फाइंड आउट करेंगे अगर उसका डिटरमिनेंट जीरो हो गया। अब डिटरमिनेंट जीरो हो गया, दिस मीन्स ए इनवर्स वहां एग्जिस्ट नहीं करेगा। तो यहां से देखिए adjoint of A into B निकालें, अगर adjoint of A into B की value not equal to zero आ जाती है, this means this system is inconsistent. जो सिस्टम ऑफ लीनियर इक्वेशन होगा वो क्या होगा, इनकंसिस्टेंट इक्वेशंस होंगी, यानी कि उनका कोई भी सॉल्यूशन नहीं हो सकता। ये कंडीशन अगर वो वेरीफाई करती है, यानी कि adjoint of A into B की वैल्यू अगर नॉट इक्वल टू जीरो रहती है।
उसके बाद देखिए, अगर एडजॉइंट ऑफ ए इंटू में बी की वैल्यू जीरो आ जाती है, एडजॉइंट ऑफ ए इंटू में बी की वैल्यू क्या आ गई, जीरो। अब उस केस में क्या होगा, कंसिस्टेंट इक्वेशन होंगी, लेकिन उनके कितने सॉल्यूशन होंगे, बहुत सारे सॉल्यूशन होंगे, यानी कि हम फाइंड आउट ही नहीं कर सकते। एक्स वाई जेड की वैल्यू बहुत सारी हो सकती है, आप अपनी मर्जी से कुछ भी पुट कर सकते हैं। अब ऐसा क्या हुआ ये देखिए, ए इनवर्स निकालने के लिए हमें क्या चाहिए, वन बाय में ए डिटरमिनेंट इंटू में एडजॉइंट ऑफ ए की वैल्यू चाहिए, इंटू में क्या चाहिए, एडजॉइंट ऑफ ए की वैल्यू। अगर ए डिटरमिनेंट जीरो हो जाता है, ए डिटरमिनेंट जीरो हो जाता है, दिस मीन्स हम क्या बोलते हैं कि नॉट डिफाइन हो गया एडजॉइंट ऑफ ए, यानी कि इनवर्स की वैल्यू हम फाइंड आउट नहीं करते, तो उस केस में हम क्या फाइंड आउट करेंगे, only adjoint of A into B. और इसके भी आगे क्या है, दो केस जो मैंने अभी आपको बताए हैं। ये हो सकता है कि एक बार में ये चीज़ें समझ में ना आए, लेकिन जैसे जैसे हम क्वेश्चन करेंगे आप सारी चीज़ें समझोगे कि इस टाइप से हम एक जो सॉल्यूशन है वो कैसे फाइंड आउट करेंगे, किस कंडीशन में सॉल्यूशन यूनिक होगा, किस कंडीशन में उसका सॉल्यूशन हम फाइंड आउट नहीं कर सकते, या ऐसी कौन सी कंडीशन है जिसमें बहुत सारे सॉल्यूशन होंगे। तो ये चीज़ें हम एक एक करके एग्जाम्पल से समझेंगे। तो आइए एक क्वेश्चन सोल्व करते हैं जिसमें तीन इक्वेशन गिवन होगी और उनका हम सॉल्यूशन फाइंड आउट करेंगे यूजिंग इनवर्स ऑफ मैट्रिक्स से। उसके बाद देखिए प्यारे बच्चों, एक एग्जाम्पल हम सोल्व करते हैं। एग्जाम्पल में लिखा है solve the system of linear equations, कि ये जो लीनियर इक्वेशंस हमें गिवन है इनको आप सोल्व कीजिए, इनका सॉल्यूशन फाइंड आउट कीजिए। तो मैट्रिक्स मेथड से हम इनको सोल्व करेंगे। तो हम यहाँ से लिख सकते हैं these equations can be expressed in the form of A X is equal to B, यानी कि इन इक्वेशंस को हम A X equal to B की फॉर्म में एक्सप्रेस कर सकते हैं, जैसे कि मैंने आपको अभी बताया था। तो यहाँ से जो ए मैट्रिक्स की वैल्यू होगी वो क्या होगी, यानी कि कोफिशिएंट मैट्रिक्स, कोफिशिएंट क्या है, फर्स्ट में वन, वन और वन, साइन साथ में रखना है। सेकंड इक्वेशन में वन माइनस वन और वन, वन माइनस वन और वन, ये हमने सेकंड इक्वेशन के कोफिशिएंट लिख लिए हैं। थर्ड में देखिए two plus one minus one, two plus one minus one, ये किसकी वैल्यू हुई, ए की। उसके बाद देखिए एक्स की वैल्यू क्या होगी, एक्स क्या थी, वेरिएबल मैट्रिक्स जिसको हम कॉलम में लिखते थे एक्स वाई जेड, और जो बी मैट्रिक्स थी वो क्या थी, कॉन्स्टेंट मैट्रिक्स, यानी कि six two one, six two one, इस तरीके से। अब हम क्या लिख सकते हैं, A X equal to B.
अब A X equal to B लिखा जा सकता है, दिस मीन्स ए इंटू में एक्स इक्वल टू क्या होगा, बी। अब यहाँ से हमें क्या फाइंड आउट करना है, एक्स मैट्रिक्स की वैल्यू, यानी कि एक्स वाई जेड की वैल्यू, और उसके लिए हमें क्या निकालना होगा, इनवर्स, यानी कि एक्स की वैल्यू किसके इक्वल होती है, A inverse equal to B, जो मैंने अभी बताया था। अब इनवर्स एग्जिस्ट करता भी है या नहीं, ये हमें चेक करना होगा। अब हम इसको चेक करने के लिए क्या फाइंड आउट करेंगे, A determinant. Now we will find A determinant. तो ए डिटरमिनेंट की वैल्यू क्या होगी, देखिए इसको एक्सपेंड कर लेते हैं, किसी से भी एक्सपेंड कर लीजिए। फर्स्ट रो से हम एक्सपेंड करते हैं, वन वन के आमने सामने की वैल्यू छोड़ देते हैं, मल्टीप्लाई करोगे कोई इफेक्ट नहीं पड़ेगा, वन को एज इट इज लिखा रहने दो, चलो मैं लिख लेता हूँ। वन माइनस वन, ये तो जीरो हो गया, लिखने की जरूरत ही नहीं है। उसके बाद ये वन आया, आमने सामने की वैल्यू छोड़ दीजिए, माइनस वन माइनस वन और माइनस में टू हो गया। उसके बाद ये वन आया प्लस वन। अब देखिए जो बीच वाली वैल्यू होती है इसके साथ हम क्या लगाते हैं, माइनस। कौन सा एलिमेंट होता है, ए वन टू, ये ध्यान रखें। उसके बाद थर्ड एलिमेंट के साथ प्लस वन, आमने सामने की वैल्यू छोड़ दीजिए, वन और माइनस में माइनस का टू, तो वैल्यू क्या आई, वन प्लस टू। अब यहाँ से देखिए माइनस थ्री की माइनस वन के साथ मल्टीप्लाई करोगे तो three, two one three plus three, यानी कि जो डिटरमिनेंट की वैल्यू आई वो क्या आई, सिक्स आई। This means A determinant not equal to क्या होगा, जीरो। अगर A determinant not equal to zero है, दिस मीन्स इन इक्वेशंस के क्या सॉल्यूशन होंगे, एक यूनिक सॉल्यूशन होगा। तो ये कंडीशन को वेरीफाई करता है, इनका एक यूनिक सॉल्यूशन होगा। अब हमें x की वैल्यू कैसे निकालनी है, x is equal to A inverse into में बी, यानी कि हमें x मैट्रिक्स ऑलरेडी गिवन है, बी भी गिवन है, किसकी वैल्यू चाहिए, ए इनवर्स की। तो ए मैट्रिक्स का हम इनवर्स निकालते हैं। अब ए मैट्रिक्स का इनवर्स निकालने के लिए हमें क्या चाहिए, कोफैक्टर। कोफैक्टर से एडजॉइंट, फिर एडजॉइंट से, अ, डिटरमिनेंट से डिवाइड करके हम क्या निकालेंगे, इनवर्स निकालेंगे। तो यहाँ से देखिए कैपिटल ए वन वन, मैं डायरेक्ट कोफैक्टर निकाल रहा हूँ, आप पहले माइनर निकालें, उसके बाद कोफैक्टर निकालें, ट्रांसपोज करें, एडजॉइंट निकालें, एडजॉइंट ए को ए डिटरमिनेंट से डिवाइड करें, तब आपका क्या आएगा, इनवर्स आएगा। तो देखिए ये छोड़ दीजिए, plus one minus one zero हो गया, तो ए वन वन की वैल्यू जीरो आई, फर्स्ट cofactor zero. A one two की वैल्यू ये वन है, इसके आमने सामने की वैल्यू छोड़ दीजिए, माइनस वन और माइनस टू, ये क्या हो गया? माइनस थ्री, वन और टू थ्री है तो साइन चेंज हो जाएगा पॉजिटिव। उसके बाद A one three, A one three ये है वन प्लस क्या हो गया टू, यानी कि थ्री, साइन चेंज नहीं होगा, वन और थ्री क्या है फोर, ये बार बार ना बताना पड़े। A two one, A two one क्या है वन, आमने सामने की वैल्यू छोड़ दीजिए, माइनस वन माइनस वन, तो कितना हो गया माइनस टू, टू और वन थ्री, तो इसका भी साइन चेंज। उसके बाद A two two, A two two क्या है? माइनस वन, आमने सामने की वैल्यू छोड़ दीजिए, माइनस वन और माइनस टू, कितना हो गया? माइनस थ्री, साइन चेंज नहीं होगा। ए टू थ्री का केस है, इसमें साइन चेंज होगा वन, ये वैल्यू छोड़ दीजिए, वन माइनस टू, माइनस का वन, साइन चेंज होगा तो ये क्या हो गया प्लस का वन। उसके बाद थर्ड रो के कोफैक्टर निकालते हैं, A three one two, two के हमने सामने की वैल्यू छोड़ दी वन, और ये क्या हो जाएगा प्लस वन, यानी कि ये टू हो गया, थ्री और वन फोर है, चेंज नहीं होगा, यहाँ हमने चेंज कर ही दिया था। उसके बाद ए थ्री टू यहाँ चेंज होगा, ध्यान रखें, ए थ्री टू वन है, वन के हमने सामने की वैल्यू छोड़ दीजिए, वन माइनस वन ये तो जीरो हो गया, इसमें तो कुछ भी चेंज करने की जरूरत ही नहीं है। उसके बाद A three three, A three three में देखिए माइनस वन है, आमने सामने की वैल्यू छोड़ दीजिए, माइनस वन और माइनस वन माइनस टू, तो ये एज इट इज रहेगा, थ्री और थ्री सिक्स। ये हमने क्या निकाल लिए कोफैक्टर। अब हम निकालेंगे adjoint of A, adjoint of A, in cofactor को मैट्रिक्स की फॉर्म में लिख लेते हैं, zero three three, zero three three, two minus three one, two minus three one, two zero minus two, two zero minus two. अब हम इसका क्या लेंगे ट्रांसपोज, तो एडजॉइंट ऑफ ए की वैल्यू क्या आई zero three three, two minus three one, two zero minus two. अब हमने इसका क्या लिया ट्रांसपोज, ये आया एडजॉइंट ऑफ ए। अब इनवर्स निकालना है तो ए इनवर्स की वैल्यू क्या होगी, एडजॉइंट ऑफ ए को डिटर्मिनेंट से क्या करोगे डिवाइड, डिटर्मिनेंट की वैल्यू क्या है सिक्स, तो वन बाई सिक्स हम बाहर लिख लेते हैं, इनटू में जीरो टू टू, यहाँ से three minus three zero three one minus two, ये क्या हो गया ए इनवर्स। अब x is equal to A inverse into B, x की वैल्यू क्या थी एक्स वाई जेड मैट्रिक्स, यहाँ से अब इसको डायरेक्ट में लिख रहा हूँ, ये सारी चीज़ें आप लिखे एग्जाम्पल में देखें कि क्या क्या स्टेप लिखे गए हैं, क्या क्या उसकी वर्डिंग है, कैसे वो एक्सप्रेस कर रहा है, नेक्स्ट स्टेप वो कैसे सोल्व कर रहा है, ये सारी चीज़ें आप एग्जाम्पल में से देखें। अब यहाँ से देखिए X matrix is equal to A inverse, A inverse की value one by six Zero two two three minus three zero three one minus two. Into में क्या है? बी मैट्रिक्स। बी की वैल्यू है सिक्स टू वन, तो यहाँ हम लिखेंगे सिक्स टू वन। अब इन दोनों मैट्रिक्स से मल्टीप्लाई कर लेते हैं, बाद में सिक्स से डिवाइड कर देंगे, तो वन बाय सिक्स बाहर एज इट इज़। अब देखिए थ्री बाई थ्री की मैट्रिक्स है और ये थ्री बाय वन है, तो किस ऑर्डर की मैट्रिक्स बनेगी? थ्री बाय वन, यानी कि इस टाइप से बस एक ही कॉलम की मैट्रिक्स बनेगी और रो क्या होगी? थ्री। अब देखिए zero two into two four, two into one two, ये फर्स्ट एलिमेंट आ गया। उसके बाद three into six eighteen, minus three into two minus six और ये प्लस में जीरो हो गया। Three into six eighteen, one into two two और ये क्या हो गया? माइनस टू, यानी कि ये तीनों एलिमेंट आ गए। अब यहाँ से देखिए, अब इनको ऐड कर लेते हैं, फोर और टू क्या हो गया? Six, eighteen minus six twelve, यहाँ वैल्यू क्या आई? ट्वेल्व। अब टू से टू कैंसिल, ये वैल्यू क्या बची? एटीन। मैं इसको यही सोल्व कर देता हूँ, ये वैल्यू क्या आई? एटीन। अब सिक्स से अंदर इसको डिवाइड करना है तो वन बाय सिक्स को यहाँ से रिमूव कर देते हैं, six by six one, twelve by six two, eighteen by six three. ये किसके इक्वल हैं? एक्स मैट्रिक्स के, यानी कि मैं ये लिख सकता हूँ जो एक्स वाई जेड मैट्रिक्स है उसकी वैल्यू किसके इक्वल आई? वन टू थ्री के। दिस मीन्स दो मैट्रिक्स इक्वल हैं, सेम ऑर्डर की हैं, तो एक्स की वैल्यू क्या होगी? वन, वाई की वैल्यू टू, जेड की वैल्यू थ्री। तो यहाँ से हमें एक्स वाई जेड की वैल्यू मिली x equal to one, y equal to two, z equal to three. यही क्या होगा? इनका सॉल्यूशन होगा। अब ये इनका सॉल्यूशन है या फिर नहीं, ये देखने के लिए हम वैल्यू पुट कर लेते हैं। एक्स की जगह वन पुट करें, one plus two three plus three six हो गया कि नहीं होगा, यानी कि फर्स्ट को सेटिस्फाई कर रहा है, सही है। सेकंड में देखिए वन माइनस टू, माइनस का वन और प्लस थ्री तो प्लस का टू हो गया। उसके बाद देखिए two into one two plus two four minus three one, यानी कि ये तीनों को सेटिस्फाई कर रहा है, तो ये क्या होगा? एक यूनिक सॉल्यूशन होगा। तो इस तरीके से आप मैट्रिक्स मेथड से किसी भी क्वेश्चन को सोल्व कर सकते हैं अगर उसमें system of linear equation given है। अब आपका काम क्या है कि आप सारे एग्जाम्पल पढ़ें कि एग्जाम्पल में क्या है। अब यहाँ आपको टू इक्वेशंस भी गिवन हो सकती है। अब देखिए यहाँ थ्री इक्वेशंस है, थ्री वेरिएबल हैं, तो ये थ्री बाय थ्री की मैट्रिक्स बनेगी। अगर आपको इस टाइप से गिवन हो कि x plus y equal to ten, x minus y equal to two, इस टाइप की इक्वेशन भी हो सकती है। अब यहाँ क्या बनेगी? टू बाय टू की मैट्रिक्स बनेगी, तो वहाँ से थोड़ा और कैलकुलेशन कम होगी। अब देखिए दो इक्वेशन है, दो ही वेरिएबल है, तो टू बाय टू की इक्वेशन।
टू बाई टू की मैट्रिक्स बनेगी। थ्री इक्वेशन है, थ्री वेरिएबल है तो थ्री बाई थ्री की। अब ऐसा नहीं हो सकता कि वेरिएबल थ्री दे दे और आपको इक्वेशन ही सिर्फ दो दे, तो उस केस में हम मैट्रिक्स मेथड यूज नहीं कर पाएंगे क्योंकि इसमें तो कुछ अलग ही मैट्रिक्स बनेगी। देखिए अगर तीन वेरिएबल हैं और दो ही इक्वेशन है तो किस ऑर्डर की मैट्रिक्स बनेगी, टू रो थ्री कॉलम, उसका तो हम इन्वर्स ही नहीं फाइंड आउट कर सकते, कोई चांस ही नहीं है। तो या तो आपको टू बाई टू की गिवन होगी या फिर आपको थ्री बाई थ्री की गिवन होगी। सिर्फ दो ही टाइप के क्वेश्चन आपके, आपके एक्सरसाइज में है, तो टू बाई टू या फिर थ्री बाई थ्री। उसके बाद नेक्स्ट क्लास में हम पढ़ेंगे कि कैसे क्वेश्चनों को सोल्व करना है। मैंने एक एग्जांपल दिया है, आप पहले एग्जांपल पढ़ें, उसके बाद नेक्स्ट क्लास में हम एक्सरसाइज जो 5.4 है उसको सोल्व करेंगे। एक दो और कंसेप्ट इसका रहता है एक्सरसाइज में बीच में, वो मैं आपको नेक्स्ट क्लास में बताऊंगा। तो आज की वीडियो में फिलहाल इतना ही, देखते रहिए defactoclasses।